Hey guys, welcome to success Dilip. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों, आज की वीडियो में न्यू रिक्रूटमेंट की डिस्कस करने वाले हैं, जो कि वैकेंसीज आउट की गई है IREL से। वेरियस पोस्ट के लिए रिक्रूटमेंट आउट की गई है। टोटली सरकारी नौकरी की भर्ती है। ऑल इंडिया के कैंडिडेट इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। That is great opportunity. इस तरह की अपॉर्चुनिटी REL में जो है, आ, मतलब IREL में बहुत ही कम निकलती है गाइस। साल भर में बहुत ही कम वैकेंसीज इसमें देखने को मिलती है। रिसेंटली न्यू रिक्रूटमेंट आउट की गई है, तो ये मौका मत छोड़ना। बहुत ही अच्छी खासी अपॉर्चुनिटी, सैलरी अच्छी अच्छी खासी मिलती है। बेसिकली अर्थ लिमिटेड है, बट यहाँ पे आपकी जो वैकेंसी केमिकल फैक्ट्री में आपकी यहाँ पर रिक्रूटमेंट आउट की गई है। ओके, तो चलिए डिटेल नोटिफिकेशन वाइज चर्चा करने वाले हैं कि कौन कौन से लोग एलिजिबल हैं अप्लाई करने के लिए, eligibility condition, selection process, then application process आपकी क्या होने वाली है। Let start now. इससे पहले मैं बता दूं, चैनल पे अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हैं so please do subscribe and hit the bell icon, ताकि इसी तरह लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब्स के अपडेट आपको बराबर मिलती रहे। तो गाइस, ये है Official Notification IREL, यानी कि भारतीय सरकार की ये परमाणु ऊर्जा विभाग की ये भर्ती है गाइस। टोटली एटॉमिक एनर्जी यानी कि लीड करती है डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी। बहुत अच्छी खासी वैकेंसीज है आप सबके लिए। ऑल इंडिया के कैंडिडेट इस फॉर्म को फिल करने के लिए बिल्कुल एलिजिबल हैं। इसकी ऑनलाइन एप्लीकेशन की रजिस्ट्रेशन में बात करूं, 17 जून 2022 से ओपनिंग हो चुकी है। ओपनिंग आपकी 17 जून से यानी कि हो चुकी है, यानी कि आज से। क्लोजिंग डेट इसकी होने वाली है 7 जुलाई 2022 तक रात के 12 बजे से पहले। चलिए सबसे पहले डिस्कस करते हैं अलग अलग पोस्ट एंड सुपरवाइजरी कैटेगरीज की यहाँ पर वैकेंसी है। सबसे पहले देखने वाले हैं वैकेंसी है ग्रेजुएट ट्रेनी की फॉर फाइनेंस में 7 पोस्ट पर है। यहाँ पर कॉन्सोलिडेटेड पे मंथली दिया गया है, आपकी कितने मिलने वाली है। Then grey after successful training के बाद आपको यहाँ पर कितनी मिलेगी। ओके, जिसे आप देख सकते हैं मंथली स्टाइपेंड तैंतीस हज़ार सात सौ पचास रुपये plus H R A company allowance जो देती है आपको मिलेगी, एकोमोडेशन की फुल सुविधा। Then यहाँ पे जैसे फाइनल होती है आपकी ट्रेनिंग पच्चीस हज़ार से लेकर अड़सठ हज़ार के बीच में एस वन ग्रेड की आपको सैलरी मिलने वाली है। अठारह से छब्बीस साल इसमें एज लिमिट है। ग्रेजुएट ट्रेनिंग एचआर में वैकेंसी है। Then यहाँ पर एचआर में 5 वैकेंसी है, फाइनेंस में 7 है। Diploma ट्रेनिंग की वैकेंसी है 19 पोस्ट पर, जहाँ पर mining, chemical, mechanical, electrical, civil, electronics and instrumentation वाले अप्लाई कर सकते हैं। और कैटेगरी वाइज कुछ पोस्टें यहाँ पर देख सकते हैं, जो कि जूनियर सुपरवाइजरी की, सुपरवाइजर की वैकेंसी है। ये राजभाषा के लिए 3 पोस्ट पर, यहाँ पर सैलरी पच्चीस हज़ार से लेकर अड़सठ हज़ार ही मिलने वाली है, लेकिन यहाँ पे एज 18 से 30 साल रखी गई है। पर्सनल सेक्रेटरी में 2 है, पच्चीस हज़ार से लेकर अड़सठ हज़ार इसमें भी मिलेगी, इसमें भी 30 साल एज लिमिट है।
नेक्स्ट वैकेंसी निकाली गई है नॉन एग्जीक्यूटिव वर्कमैन कैटेगरीज में, जहां पर ट्रेड्समैन ट्रेनी की पोस्ट है for fitter, electrician, attendant, operator, chemical plant की और इंस्ट्रूमेंटल की। फिटर इलेक्ट्रिशियन नेक्स्ट भी वैकेंसीज है। फिटर इलेक्ट्रिशियन की बहुत ही ज़्यादा वैकेंसीज है इसमें गाइस। पी सी एट में वैकेंसी है फोर्टीन पोस्ट पर, पी सी सेवन में फोर्टीन है, पी सी सिक्स में अट्ठाईस वैकेंसी है, जिसमें से ऑल ट्रेड यहाँ पर रिलेवेंट ट्रेड वाले अप्लाई कर पाएंगे। कॉन्सोलिडेटेड मंथली स्टाइपेंड यहाँ पर इक्कीस हज़ार आपको मिलने वाली है, यानी कि जब आपकी ट्रेनिंग होगी ना तो इक्कीस हज़ार आपको सैलरी मिलेगी। और मैक्सिमम यहाँ पर एज अठारह से पैंतीस साल रखी गई है। और कॉन्सोलिडेटेड पे आपको जो होगी आफ्टर ट्रेनिंग सक्सेसफुल के बाद बाईस हज़ार से लेकर अट्ठासी हज़ार के बीच में सैलरी मिलने वाली है। डब्ल्यू थ्री ग्रेड की ये जॉब्स है गाइस। बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी I T I वालों, ये मौका मत जाने देना, जितने भी कैंडिडेट अपॉर्चुनिटी के लिए फ़ायदा उठा सकते हैं। तो क्वालिफिकेशन थोड़ा सा ब्रीफली मैं डिस्कस करें। ग्रेजुएट ट्रेनिंग फाइनेंस में सीए होनी चाहिए या फिर सीएमए इंटरमीडिएट क्वालिफाइड है, आप अप्लाई कर सकते हैं विद फिफ्टी फाइव, फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ। ग्रेजुएट ट्रेनिंग एचआर में तो आपके पास graduate in any discipline apply कर सकते हैं, फिफ्टी परसेंट मार्क्स है। देन क्या है, एससी कैंडिडेट विद सिक्सटी परसेंट रखा गया है, यूनिवर्सिटी से पास आउट होनी चाहिए। Diploma ट्रेनिंग होनी चाहिए, टेक्निकल थ्री ईयर की diploma, relevant branches like mechanical, mining, electrical, civil, electronics and instrumentation वाले अप्लाई कर सकते हैं विद फिफ्टी परसेंट मार्क्स आपके साथ रखी गई है। रिजर्वेशन ऑल टोटली मिलेगी for S T S C candidate के लिए विद सिक्सटी परसेंट के साथ। पोस्ट कोड जितने भी पी सी फोर हैं, जैसे जूनियर सुपरवाइजर राजभाषा में, तो यहाँ पे क्वालिफिकेशन मास्टर डिग्री चाहिए, ध्यान रखना, एंड एक्सपीरियंस भी चाहिए आपकी राजभाषा में। और पी सी फाइव में पर्सनल सेक्रेटरी में यहाँ पे graduate in any discipline with M S office या फिर कंप्यूटर एसेंशियल की नॉलेज आपके पास रहनी चाहिए, एक्सपीरियंस एक साल का यहाँ पर मांगा गया। अब I T I वालों के लिए मैं बात करूँ तो P C six, P C seven, P C eight tradesman की जो वैकेंसी है फॉर I T I students के लिए रिलेवेंट ट्रेड में टेंथ प्लस। ब्रीफली यहाँ पे क्वालिफिकेशंस में डिस्कस कर दूं फॉर आईटीआई के लिए, तो फिटर, इलेक्ट्रिशियन, इंस्ट्रूमेंटेशन ये ट्रेड वाले यहाँ पर अप्लाई करने के लिए टेंथ पास होनी चाहिए। टेंथ पास करके अपने आईटीआई पास आउट होनी चाहिए। लेकिन अगर आपने आईटीआई नहीं किया है तो टेंथ पास भी आपने एनएससी किया है, नेशनल अप्रेंटिसशिप सर्टिफिकेट है दो साल का, तो ही आप अप्लाई कर सकते। अब यहाँ पर ये मायने रखता है कि आपका टेंथ पास प्लस एनएससी है तो दो साल की एक्सपीरियंस चाहिए, टेंथ पास प्लस आईटीआई है फिर भी दो साल का एक्सपीरियंस चाहिए, यानी कि आईटीआई रिलेवेंट ट्रेड से पास आउट हैं, दो साल का वर्क एक्सपीरियंस, एनएससी भी किए हैं तो दो साल का वर्क एक्सपीरियंस, समझ में आ चुका होगा। नेक्स्ट यहाँ पे attendant operator chemical plant, same चीज़ यहाँ पर भी आपकी लागू होती है, लेकिन यहाँ पर यही है कोई ट्वेल्थ पास कैंडिडेट है तो वो भी अप्लाई कर सकता है। एज रिलैक्सेशन ऑल कैंडिडेट को मिलेगी, जैसे कि एस टी एस सी वालों को फाइव एंड ओ बी सी वालों को थ्री इयर्स का। पोस्ट नेम यहाँ पे हायर पोस्ट के लिए जो रखी गई है एज, उनके लिए आप देख सकते हैं मैक्सिमम एज आपको कितनी छूट मिलने वाली है। एग्जाम बेस पे आपकी सिलेक्शन होगी गाइस। यहाँ पर आप देख सकते हैं the mode of selection the post consolidated written test first level होगा, सेकेंड लेवल आपका स्किल टेस्ट या फिर ट्रेड टेस्ट होगा। देन कई सारी पोस्टों के लिए कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट यहाँ पर रखी गई है और यहाँ पर साइकोमेट्रिक भी टेस्ट आपकी जो है वो लेने वाली है। यानी कि सी बी टी वन और सी बी टी दो, दो एग्जाम्स आपकी होने वाली है। ट्रेड टेस्ट, एक आपका ट्रेड टेस्ट होगा रिटन एग्जाम, उसके बाद डायरेक्टली फाइनल ट्रेड टेस्ट होगा। ये चीज़ें ध्यान रखना। किसके किसके लिए क्या एग्जाम होते हैं वाला विद एग्जाम पैटर्न के साथ यहाँ पर दी गई है, आप इसे चेक कर लेना। पेपर वन पेपर टू में क्या रखा गया, क्योंकि अगर मैं इसकी वीडियो बनाऊंगा तो एक सेपरेट वीडियो मुझे इसके लिए लाना पड़ेगा। ओके, अगर आप चाहते हैं तो देख लें, नहीं तो ये नोटिफिकेशन का लिंक डिस्क्रिप्शन मौजूद है, आप जाकर विजिट करो और जाकर देख। एप्लीकेशन फ़ी की मैं बात करूं यहाँ पर तो ग्रेजुएट वालों सबके लिए आप देख सकते हैं कि चार सौ बहत्तर रुपये एप्लीकेशन फ़ी रखी गई विथ जीएसटी, याद रखना। और जो भी कैंडिडेट रिक्वायर्ड हैं उनको ये एप्लीकेशन फ़ी पेमेंट करनी होगी, अदरवाइज जितने भी S T S C candidate उसके लिए कोई भी एप्लीकेशन फ़ी देने की ज़रूरत नहीं है। आप वीमेन कैंडिडेट हैं, आपको भी पेमेंट, पेमेंट करने की ज़रूरत नहीं है। बाकी सब देख लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन मौजूद है। जो भी कैंडिडेट अप्लाई करने के लिए एलिजिबल है गाइस, सात जुलाई दो हज़ार बाईस तक फॉर्म डेट रखी गई है, लिंक आपको सब कुछ मिल जाएगी। कुछ भी डाउट हो ज़रूर आप कमेंट करें, आपकी टोटली हेल्प की जाएगी। गाइस होपफुली वीडियो इस पर लगी हो, please like share and subscribe करें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।